कि नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक बार फिर आपके अपने यूटूब चैनल में आज इस वीडियो में हम बताएंगे आप घर बेठे ही मस्रूम का ओनलाइन बीच किस परकार खरीच सकते हैं आप मस्रूम को अपने किचन गार्डन में लगा कर भी अपने घर क परके दिखाता हूं यह देखिए यह अमाजून से मैंने इसको मंगाया है यह एक केजी बीच है जिसका एक सो निनादमे रुपीच चार्ज है यह जी एस्टी इनकूल्ट था टेक्स इनकूल्ड समेथ दोसों निनादमे रुपीच का हमें मिला है यहां आपको नजदिक से दिखाता हूँ इसमें एक केजी बीच्ट प्लस पांच हमें मिल है और इसका एक बिल आप डेख सकते हैं यह इसका बिल है चलिए अब मैं आगे इसकी अनबॉक्सिंग से करता हूँ अगर आप भी ओन-लाइन मश्रूम का बीच महाना चाले हैं या मश्रूम का बीच खरीद देना चाहते हैं तो मैं नीचे इन बॉक्स में इसकी लिंक दे दूंगा आप वहां जाकर ओनलाइन बीज बंगवा सकते हैं यह इन्होंने वह पांच पॉल पॉलिथें बैग बताएं वह दिये हैं एक दो तीन, प्यार, पान, छे, साथ, आठ, नो, देस, बाइचांस इनसे मिश्टेक हो गई होगी इसलिए इन्होंने दस बैग डाल दिये हैं वैसे तो हमारे बॉक्स पर लिखा हुआ था कि इसमें पांच बैग हैं और यह देखिए दोस्तों इसमें मस्रूम का यह इसमें मस्रूम का बीज है आप यह आपको मैं आपके सूइदा के लिए बता देता हो कि मस्रूम का वैसे तो कोई बीज नहीं होता है इसमें गेहूं के दानों के अंदर फपुंत लगी होती है यहीं फपुन नमिपरियापूश था नमिभी परियाप्षिव मिलकर ही इसके मस्रूम तियार होती है即ि इसी काण इसको ऊपर से पूरा बंद किया जाता है जिसमें इसको नमी ना मिल सके चलिए आप मैं थोड़ा इसको आगे खोल के दिखाता हूँ आपको इसमें नमी रोगने के लिए इनको अच्छी तरह बंद किया जाता है क्योंकि नमी के कायंट जो इस पे फ्रपूंद लगी होती है या जो कवक लगा होता है वो ग्रोग करना सुरू कर देता है मैं आपको इसको कैसे ग्रोग किया जाता है इसकी भी संपूर्ण एक वीडियो लेके आऊँगा जिसमें आपको बताऊँगा कि इसको बीज को कैसे हम ग्रोग कर सकते हैं देखे कितनी अच्छी तरह से इन्होंने इसको पैक किया है यह आप देख सकते हैं यह बिल्कुल गेमों के दानों के उपर लगा हुआ है तो किसान भाईयो दोस्तो जल्द होगी मुलाखात एक नई वीडियो के साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें जिसे मैं जब भी कोई नई वीडियो आपके लिए लेकर आऊँ आपको उस वीडियो का नोटिफेक्शन मिल जाए तो जल्द होगी नई वीडियो के साथ सुरुआत बने रहे हैं इस चैनल पर आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद